नमस्कार। पिछले वीडियो में आपने देखा कि हम बंदर से मानव कैसे बने और उसी संदर्भ में बात करते हुए एक नाम आया LUCY का। मैंने कहा कि LUCY दुनिया की पहली ऐतिहासिक ज्ञात माँ थी, यानी जिसके बारे में हम जानते हैं। LUCY दुनिया भर की एक प्रसिद्ध हस्ती है, अगर मैं ये कहूं तो आपको आश्चर्य होगा, लेकिन आज मैं इसी LUCY की कहानी आपको सुनाने जा रहा हूं जो वास्तविक अर्थों में हमारी सबकी परदादी हुई। दरअसल 1971 के करीब दो वैज्ञानिकों ने Ethiopia के एक Afar Triangle के अंदर एक स्थान की खुदाई शुरू की, उसका व्यापक सर्वेक्षण किया और उस सर्वेक्षण के दौरान उन्हें एक फीमर हड्डी मिली। फीमर हड्डी यानी जांघ की हड्डी। उस हड्डी को देखकर उसके वैज्ञानिक जॉनसन को बड़ा आश्चर्य हुआ, क्योंकि यह फीमर हड्डी काफी कुछ सीधी थी और बाद में उस हड्डी के साथ मिला एक घुटना जब जोड़ा गया तो वैज्ञानिकों के रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि जब आप घुटने के साथ इस फीमर हड्डी को यानी जांघ की हड्डी को जोड़ते हैं तो ये स्पष्ट पता चल सकता है कि क्या यह जीव सीधा चलता था और दो पैरों पर चलता था। और जी हां, इन दोनों हड्डियों को मिलाने के साथ ही वैज्ञानिक यह समझ गए कि उन्होंने दुनिया के लिए कोई नई खोज कर दी है। दरअसल वैज्ञानिकों के बीच यह बहस चलती रहती थी कि बंदर से मानव बनने की प्रक्रिया के जो दो पड़ाव हैं उनमें से कौन पहले घटित हुआ, यानी पहले दिमाग का विकास हुआ और बाद में मानव अपने विकास और उद्भव के क्रम में दो पैरों पर चलने लगा, या पहले वो दो पैरों पर चलने लगा और बाद में दिमाग का विकास हुआ, यानी अंडा पहले आया या मुर्गी वाली कहावत हो गई। लेकिन LUCY की खोज के साथ यह सिद्ध हो गया कि दिमाग के विकास के काफी पहले ही हम मनुष्य या हम मनुष्य बनने वाले जीव दो पैरों पर चलने लगे थे। 1974 आते आते LUCY और उसके अवशेषों की लगभग खोज पूरी हो गई। इस टीम से जुड़े हुए सारे वैज्ञानिक बेहद उत्साह में थे और यह दोनों वैज्ञानिक अमेरिकन वैज्ञानिक थे, इसलिए बहुत मुश्किल था कि Ethiopia से इस फॉसिल के सारे अवशेषों को लेकर अमेरिका आया जाए और उनका फिर विशद और विस्तृत अध्ययन किया जाए। कई सारी राजनयिक प्रक्रियाएं संपन्न हुई और अंत में Ethiopia की सरकार ने LUCY के अवशेषों को अमेरिका ले जाने की सहमति दे दी।
और उसके बाद इन हड्डियों को जोड़कर जब रखा गया तो लगभग 40% LUCY हमारी आंख के सामने थी। जब LUCY के इन फॉसिल्स को जोड़ा गया और लगभग पहला मनुष्य जिसे हम कह सकते हैं वो सामने आया, तो यह खबर पूरी दुनिया के लिए एक बहुत बड़ी खबर थी, क्योंकि LUCY एक Australopithecus नामक एक बंदर प्रजाति से थी, लेकिन Australopithecus afarensis जो कि LUCY का परिवार हुआ, LUCY ने यह सिद्ध कर दिया कि Australopithecus afarensis के दौर में ही हम अपने दो पैरों पर चलने लग गए थे। और यह मानव उद्भव और विकास का एक बहुत महत्वपूर्ण पड़ाव था। LUCY एक वैश्विक हस्ती बन गई, पूरी दुनिया में LUCY की चर्चा होने लगी। यह इतनी प्रसिद्ध हो गई कि LUCY का नाम अमेरिका में तो कम से कम घर घर तक पहुंचने लग गया। LUCY का LUCY नाम कैसे पड़ा, बड़ी दिलचस्प कहानी है। एक दुनिया का बेहद प्रसिद्ध बैंड है बीटल्स, जिसके कुछ थीम्स, कुछ कॉम्पोजिशन आपने जरूर सुने होंगे, नहीं सुने होंगे तो अब सुनिएगा। जब ये टीम LUCY और उसके फॉसिल्स पर काम कर रही थी तो बीटल्स का एक गाना बजता रहता था, Lucy in the sky with diamonds. उस समय का बहुत प्रसिद्ध गाना था और टीम के वैज्ञानिक और उनकी टीम अक्सर इस तरीके के बैकग्राउंड म्यूजिक के साथ काम करते रहते थे। और जब LUCY की खोज हुई तो उन्होंने उसी गाने का नाम दे दिया LUCY. जो स्थानीय लोग थे उन तक भी यह खबर पहुंची कि कोई तकरीबन 32 लाख साल पहले का एक जीवाश्म मिला है जिसने Ethiopia को अचानक चर्चा में ला दिया है और पूरी दुनिया अब इस क्षेत्र के बारे में, Ethiopia के बारे में और LUCY के बारे में बात कर रही है। उन्होंने उत्साहित होकर अपनी भाषा में उसका नाम दिया Dinkinesh, जिसका मतलब था यू आर marvellous, आप बेहतरीन हो। तो यानी LUCY को, हमारी परदादी को Ethiopia से लेकर अमेरिका तक लोग प्यार करने लगे। टाइम मैगजीन ने सत्रह में LUCY को अपने कवर पेज पर छापा और पूरी दुनिया में टाइम्स मैगजीन पर छपने वाले चेहरों की चर्चा होती ही है। आप अक्सर सुनते हैं कि इस खिलाड़ी को या इस एक्ट्रेस को टाइम मैगजीन ने अपने कवर पेज का हिस्सा बनाया, इसलिए बहुत बड़ी घटना थी। उसके बाद टाइम मैगजीन ने दुनिया के सबसे महत्वपूर्ण क्षेत्रों की एक सूची बनाई और उस सूची में Hadar क्षेत्र का नाम था। यानी मानव सभ्यता के जो सबसे महत्वपूर्ण स्थान है उसमें से एक स्थान वो था जहां LUCY का जन्म हुआ था। जन्म होने से मतलब हमने उसे खोजा था, हालांकि जन्म तो LUCY का Hadar क्षेत्र में ही हुआ होगा। LUCY की जो खोज थी उसने यह सिद्ध किया कि LUCY बंदर नहीं थी, LUCY एक मादा hominin थी और मादा hominin का मतलब हमारे बहुत पुराने परिवार की एक हिस्सा। इस वजह से LUCY मानव उद्भव और विकास के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण पड़ाव बन गई। इतना महत्वपूर्ण पड़ाव कि 2007 में अमेरिका के अंदर LUCY के अवशेषों को लेकर एक पूरी यात्रा निकाली गई। जगह-जगह देश भर के तमाम हिस्सों में LUCY के अवशेषों का डिस्प्ले किया गया। लगभग 6 साल तक LUCY अपने जीवाश्मों के साथ अमेरिका के घरों में घूमने लगी। LUCY के अवशेष अभी Ethiopia में वापस संरक्षित कर दिए गए हैं, लेकिन उसकी रेप्लिका दुनिया के तमाम अलग-अलग म्यूजियम्स में आपको देखने को मिल जाएगी। LUCY महज 3 फीट ऊंची थी, उसका वजन कोई ज्यादा नहीं था, उसके दिमाग का आकार पहले के बंदरों की तुलना में थोड़ा विकसित जरूर था, लेकिन बहुत कुछ चिंपैंजी जैसा था। इसके बावजूद मानव दो पैरों पर चलने लगा, इसकी पहली जानकारी हमें LUCY ने पहुंचाई। दूसरी चीज, दो पैरों पर चलना आखिर इतना महत्वपूर्ण क्यों है? हमने अपने पिछले वीडियो में भी देखा था कि दो पैरों पर चलना मानव उद्भव का एक बहुत महत्वपूर्ण पड़ाव है। हम पेड़ से अब जमीन पर चलने लगे हैं। जमीन पर ऊंची-ऊंची घास है, जो प्रीडेटर्स हैं या जो शिकारी हैं उनको दूर से देखने के लिए अब हम ज्यादा सक्षम हैं, क्योंकि अब हम चार पैरों की बजाय दो पैरों पर चलना शुरू कर चुके हैं। दूसरी चीज, दो पैरों पर जब हम चलने लग गए तो चलने के लिए अब हमें अपने चार पैरों का इस्तेमाल नहीं करना पड़ता था। दो पैर, जो आज भी हमारे दो पैर हैं, दो पैर बन गए और आगे के दोनों पैर हमारे हाथ बन गए। और जब हम दो पैरों पर खड़े हैं तो मेरे दोनों हाथ फ्री हैं, जैसे आपके ये दोनों हाथ फ्री हैं। तो दो पैरों पर चलने का एक और मतलब यह हुआ कि मेरे दोनों हाथ अब अन्य काम करने के लिए फ्री हैं। और आपको पता है कि मानव ने अपने पहले औजार इन्हीं हाथों से तो बनाए, मानव ने अपने पहले हथियार भी इन्हीं हाथों से बनाए। तो यानी दो पैरों पर चलने की जो बात है, इसने हमें काफी कुछ नई स्किल्स, नए कौशल को सीखने की ओर आगे बढ़ा दिया। अब मैंने कहा कि पहले हम पेड़ों पर थे और पेड़ों से जमीन पर चलना शुरू हुआ और इसी प्रक्रिया में दो पैरों पर चलने की मजबूरी भी सामने आई होगी।
लेकिन दिलचस्प बात यह है कि LUCY की तमाम सारी हड्डियां फ्रैक्चर्ड थीं, टूटी हुई थीं, और वैज्ञानिकों ने यह माना कि जरूर LUCY किसी ऊंचाई से गिरकर मरी थी, या तो वो किसी पेड़ से गिरी या किसी ऊंची चट्टान से गिरी। लेकिन इतना जरूर है कि हमारी परदादी की जो मौत हुई वो पेड़ से जमीन पर आने की प्रक्रिया का एक प्रतीक बन गई, क्योंकि यह दो पैरों पर चलने की प्रक्रिया के साथ ही जुड़ी हुई बात थी कि अगर हम पेड़ों पर रहते तो निश्चित है कि पेड़ पर चढ़ने के लिए हमें दो पैर और दो हाथ, या उस जमाने के हिसाब से कहें तो चारों पैरों का इस्तेमाल करना पड़ता। लेकिन जमीन पर हम दो पैरों पर चलने लगे और हमने अपने दो हाथों से दूसरी तरह के काम करने शुरू कर दिए। तो इस प्रक्रिया से गुजरना कितना कठिन रहा होगा कि LUCY किसी ऊंचाई से गिरकर मरी और उसने आने वाली मानवता को यह संदेश दिया कि बंदर से इंसान बनने की प्रक्रिया आसान तो बिल्कुल नहीं रही होगी। तो इस वीडियो में मैंने आपको बताया दुनिया की सबसे पहली ऐतिहासिक माँ के बारे में, जो एक तरह से हमारी परदादी या परदादियों की भी परदादी हुई। अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे, बहुत सरल ढंग से दुनिया और देश का इतिहास आपको समझाने के लिए। तब तक के लिए नमस्कार।